Hello students, now question number 12 of exercise 1.2. Statement given है a vessel has 4 litres and 500 millilitre of curd. एक बर्तन के अंदर 4 लीटर 500 मिलीलीटर कर्ड है। कर्ड मीन्स दही। बर्तन के अंदर इतनी दही है। In how many glasses each of 25 millilitre capacity can it be filled. तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हाउ मेनी ग्लासेस यानी कि कितने ग्लासेस ईच ऑफ यानी कि एक गिलास में कितनी कर्ड आती है? 25 मिलीलीटर। एक गिलास में 25 मिलीलीटर कर्ड आती है, कैपेसिटी है गिलास की 25 मिलीलीटर। तो कितने कैन इट बी फिल्ड, इस कर्ड के साथ जो 4 लीटर 500 मिलीलीटर हमारे पास कर्ड है उससे इस इतनी कैपेसिटी के कितने गिलास फिल हो जाएँगे, ये हमने निकालना है। तो हम फर्स्टली क्या करेंगे, जो हमें टोटल ये जो वेसल के अंदर कर्ड दिया 4 लीटर 500 मिलीलीटर उसे हम कन्वर्ट कर लेंगे मिलीलीटर में, क्योंकि हमें यहाँ पे वैल्यू मिलीलीटर में गिवन है तो यूनिट दोनों की सेम होनी चाहिए। तो हम इसे भी क्या कर लेंगे, मिलीलीटर में कन्वर्ट करेंगे। 4 लीटर 500 मिलीलीटर को मिलीलीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 1 litre is equal to 1000 millilitre. 1 litre में कितने मिलीलीटर होते हैं? 1 लीटर में 1000 मिलीलीटर। 4 लीटर 500 मिलीलीटर में 4000 मिलीलीटर, 4 लीटर, 1 लीटर में 1000 है तो 4 लीटर में 4000 मिलीलीटर और प्लस में जो 500 मिलीलीटर है वो, तो प्लस में 500 मिलीलीटर इज इक्वल टू कितने मिलीलीटर आया? 4500 मिलीलीटर। तो 4 लीटर 500 millilitre equal to 4500 millilitre, यानी कि हमें मिलीलीटर में वैल्यू मिल गई। तो जो वेसल के अंदर टोटल कर्ड है वो कितनी है? 4500 मिलीलीटर। नाउ स्टेटमेंट स्टार्ट करते हैं। जो चीज़ गिवन होती है वो हम राइट साइड लिखते हैं, यानी कि गिवन क्या हमें इन फाइंड आउट क्या, जो चीज़ हमने निकालनी होती है वो राइट साइड लिखते हैं, जो गिवन होती है वो लेफ्ट साइड लिखनी है। यानी कि निकालने क्या हमने ग्लासेस, यानी कि in how many glasses, question पूछा हाउ मेनी ग्लासेस, ग्लासेस हमने निकालने हैं तो ग्लासेस लिखेंगे हम राइट साइड, और गिवन है हमें कैपेसिटी वो हम लिखेंगे इस साइड। तो हम क्या लिखेंगे, स्टेटमेंट बनाएँगे 25 millilitre curd, 25 millilitre curd can be filled, can be filled in is equal to 1 glass. यानी कि जो 25 मिलीलीटर कर्ड है वो कितने गिलास में फिल की जा सकती है? 1 गिलास में। अब यूनिटरी मेथड लगाएँगे, यानी कि 4500 मिलीलीटर की वैल्यू निकालने से पहले हम 1 मिलीलीटर की वैल्यू निकालेंगे, यानी कि 1 millilitre curd can be filled in is equal to 1 की वैल्यू, 1 क्या है 25 से छोटा है, छोटा है तो हमारी कम आएगी, कम है इससे तो कम के लिए हम क्या करते हैं डिवाइड, इस साइड डिवाइड करेंगे। ऊपर जो वैल्यू गिवन है 1 गिवन है ऊपर, 1 डिवाइड बाय twenty five, यानी कि वन मिलीलीटर कर्ड से हमारा इतना गिलास भरेगा, one by twenty five glass fill होंगे। अब हमने कितने मिलीलीटर कर्ड से गिलास फिल करने हैं? Forty five hundred. Forty five hundred millilitre curd can be filled in, यानी कि इतनी इतने मिलीलीटर कर्ड कितने गिलास के अंदर फिल होगी? वन वन मिलीलीटर कर्ड अगर वन बाई ट्वेंटी फाइव गिलास के अंदर फिल होती है तो इतने मिलीलीटर कर्ड तो ज़्यादा में गिलासेस में होगी, तो ज़्यादा के लिए हम इसको फोर्टी फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि वन बाई ट्वेंटी फाइव ऐसे लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाई फोर्टी फाइव हंड्रेड, यानी कि इतने ग्लासेस के अंदर हमारी फील होगी ये curd forty five hundred millilitre curd है जो ग्लासेस। हाँ जी, अब हम डिवाइड करेंगे फोर्टी फाइव हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी फाइव वन पे जाएगा, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जीरो, फोर में से टू गया टू, ऊपर से जीरो लेके आए हैं, फोर्टी फाइव एट पे जाएगा, फोर्टी फाइव एट जा टू हंड्रेड, अब ऊपर हमारा जीरो बचा बचा है तो इसके नाम की यहाँ पे आगे नहीं जा रहा, तो हम एक एक्स्ट्रा डिजिट हमने ऊपर से लिया है तो हम आंसर में एक जीरो लगाते हैं, तो यानी कि इतने मिलीलीटर कर्ड से हमारे कितने ग्लासेस फिल होंगे, वन एटी ग्लासेस फिल हो जाएंगे। फोर्टी फाइव हंड्रेड मिलीलीटर कर्ड से हम कितने ग्लास फिल कर पाएंगे, वन एटी ग्लासेस। तो हम लास्ट में लिखेंगे one eighty glasses can be filled, therefore one eighty glasses can be filled. Answer. Thank you.